Hello everyone, welcome back to my channel Srishti creative hair and beauty tips. आज के वीडियो में बहुत ही कमाल की चीज़ आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। जो भी लोग परेशान हैं कि विंटर में हम हीना एप्लीकेशन नहीं कर पा रहे हैं और अपने बालों का ध्यान नहीं रख पा रहे हैं, अपने बालों को काला नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके लिए आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड तक वीडियो को देखना, अच्छा लगे तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ देखिए एप्लीकेशन के बाद का ये रिजल्ट मैं आपको दिखा रही हूँ। अगर आप अपने बालों को नेचुरल तरीके से काला करना चाहते हो, white hair को टर्न करना चाहते हो, मतलब उसको रिवर्स करना चाहते हो, ब्लैक करना चाहते हो आसान तरीके से, तो इससे आसान तरीका आपके लिए कुछ भी नहीं हो सकता है। बहुत जल्दी झटपट बनकर तैयार होने वाली रेमेडी है और आसानी से आपके बालों को काला कर देगी। लेकिन यहाँ पर शर्त यह है कि ये जो रेमेडी मैं आपको दिखाती हूँ अपने चैनल पर, ये एक बार यूज़ करने से बिल्कुल भी कुछ नहीं फ़र्क दिखेगा आपको, लेकिन एक दिन ज़रूर दिखेगा। धीरे धीरे करते रहोगे, रोज़ करते रहोगे या जितनी बार मैं बताती हूँ यूज़ करोगे तो रिज़ल्ट एक दिन ज़रूर मिलेगा। तो चलिए अपनी रेमेडी जो है वो बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियोस अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। तो इसके लिए बहुत ही कम चीज़ों की ज़रूरत है, दो से तीन चीज़ों में ही हमारी रेमेडी जो है वो बनकर तैयार होने वाली है। सबसे पहले हमेशा बोलती हूँ लोहे का बर्तन ले लो। जिनका भी हेयर फॉल हो रहा है उनके लिए भी लोहे का बर्तन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आयरन एक ऐसी चीज़ है जो आपके हेयर फॉल को बढ़ा सकती है। अगर हेयर फॉल बंद करना है तो लोहे का बर्तन ज़रूर ले लो। सेकंड जो मैंने लिया है यहाँ पर, वैसे तो ये फर्स्ट ही इंग्रेडिएंट है, वो है हमारा आंवले का जूस। ये आपके बॉडी के लिए, आपके हेयर फॉल के लिए, आपके आई साइड के लिए, सारी चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। आधा चम्मच के करीब मैंने आंवले का जूस ले लिया है। ये नहीं है तो आंवला पाउडर भी ले सकते हो या फ्रेश आंवले का लिक्विड भी बना सकते हो। आयरन के बर्तन में जब हम आंवला को डालते हैं तो उसके कांटेक्ट में आकर ये बिल्कुल ब्लैक कलर का हो जाता है। उसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ रोगन बादाम। कोई भी बादाम ऑयल ले लेना जो आपके पास अवेलेबल हो। मेरे हेयर जो है वो ऑयली है, इस वजह से मैं यहाँ पर आधा चम्मच के करीब ले रही हूँ। अगर आपके बहुत ज़्यादा ड्राई हेयर हैं तो आप एक से डेढ़ चम्मच के करीब ले सकते हो। दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से हमने इसमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद जिनका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है और वो अपने बालों को उगाना चाहते हैं तो मैंने लिया है जिंजर इसेंशियल ऑयल। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर अदरक का जूस निकाल कर वो भी डाल सकते हो, दो तीन ड्रॉप। यहाँ पर मैंने इसमें पाँच से सात ड्रॉप डाली थी इसेंशियल ऑयल की। अच्छे से मिक्स कर देना है इसको। मिक्स करने के बाद आप देखोगे कि थोड़ा सा कलर चेंज करने लगेगा, गाढ़ा सा होने लगेगा। इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच भरकर डाला है एलोवेरा जेल। अगर आप मेरे जैसा रिजल्ट चाहते हो तो एलोवेरा जेल मार्केट वाला डालना, और अगर आपके पास ये नहीं है तो जो फ्रेश लीफ होती है एलोवेरा की उसका भी यूज़ कर सकते हो। रिजल्ट इससे अच्छे ही मिलेंगे। जिनको क्रीम जैसा चाहिए, जैसा कि अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, तो मार्केट वाला ले लेना, और जो मैं एंड में दिखाऊंगी आपको, अगर आपको वैसा चाहिए तो जो फ्रेश लीफ होती है उसका भी ले सकते हो। अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है इसको, और मिक्स करते करते आप देख सकते हो इसका कलर जो है वो चेंज होता जा रहा है।
अगर आप इसको तुरंत लगाना चाहते हो तो बनाने के बस पाँच मिनट रख देना, उसके बाद अपने बालों पर आप इसका अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं इसको और थोड़ा गुडनेस को बढ़ा लूँ तो पाँच छः घंटे के लिए रख देना, उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब देखो मैंने इसको रख दिया था पाँच छः घंटे तक, उसके बाद इसका कलर भी चेंज हो चुका है और ये बिल्कुल लिक्विड बन चुका है। आप इस लिक्विड का यूज़ कर सकते हो, कॉटन से लगा सकते हो, स्प्रे बोतल में भरकर लगा सकते हो, या कोई भी आप पैक बना रहे हो उस पैक में इसको मिक्स कर सकते हो। जैसे कि आप हीना बना रहे हो तो उसमें डाल सकते हो, और अगर आप बहेड़ा पाउडर का कुछ बना रहे हो अपने हेयर पर अप्लाई करने के लिए उसमें डाल सकते हो, या इंडिगो यूज़ कर रहे हो उसमें डाल सकते हो, या फिर मुल्तानी मिट्टी का यूज़ कर रहे हो उसमें डाल सकते हो। जितनी चीज़ें मैंने गिनवाई हैं आपको किसी भी चीज़ में इसको यूज़ करके अपने हेयर पर अप्लाई कर सकते हो। यूज़ करने के लगभग आधा घंटे के बाद आपको अपने बालों को वॉश करना है, और वॉश करते टाइम आपको ध्यान ये रखना है कि नेक्स्ट डे शैम्पू किया करो, सेम डे शैम्पू मत किया करो, क्योंकि home made dye जो होती है उसका रिजल्ट आपको इतनी जल्दी नहीं मिलेगा, इसीलिए एक दिन के बाद ही शैम्पू किया करो। तो ये देखिए, अगर आपको इसी तरह के काले लंबे चमकदार बाल चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, और जो भी रेमेडी मैं आपको दिखा रही हूँ उनको लगातार तीन से चार महीने यूज़ करो, उसके बाद आपको रिजल्ट मिलना खुद ही स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए मेरे चैनल पर बहुत सारी रेमेडी है, किसी भी एक प्लेलिस्ट को चेक कर और उसको यूज़ करना आप स्टार्ट कर दो।